रोग रोधी किस्मों के प्रमानित बीजों का प्रेयोग वैसे इन रोगों से बचाव का सबसे अच्छा उपाय है लेकिन अगर किसान अपना बीज काम में लेते हैं तो बीज का उपचार करना बहुत जरूरी है अरगट रोग से बचाव के लिए बीज को पाँच लीटर पानी में एक किलो नमक का घोल तैयार कर इस घोल में बीज को लगभग पाँच मिनट भीगो कर उपचारित करना चाहिए तैरते हुए हलके बीजों और कच्रे को निकाल कर जला देना चाहिए शेश बीज को साफ पानी में धोकर चाया में सुखा लेड़ा चाहिए इसके बाद जोगिया आदी बीज जन्य रोगों से बचाव के लिए बीजों को तीन ग्राम थाईरम से उपचारित करना चाहिए सिट्टे निकलते समय प्रती हेक्टेर धाई किलो जाइनेब या दो किलो मैंको जेब का तीन तीन दिन के अंतराल पर दो तीन बार चिड़काव करने से भी जोगिया रोग के प्रकोप में कमी होती है कीडों में दलहनी फसलों के दुश्वन कात्रा के अलावा और कोई कीडा बाजरे को अधिक नुक्सान नहीं पहुचा पाता कात्रा रूट बग आदी कीडों की रोग थाम के लिए प्रति हैट्टेर 25 किलो मिथाइल पैराथियोन 2 प्रतिशत या क्यूनौल फॉस एक दशमलव 5 प्रतिशत का भुरकाव काफी रहता है इस तरह मानसून की वर्षा होने में पहले ही देर हो फिर भी बाजरे की अच्छी उपज ली जा सकती है बस जरूरी ये है कि यथा संभव समय पर बुआई की जाए और खेती के सभी उन्नत तरीके अपनाए जाए